लाइब आजाओ बच्छो और शेयर कर दो फटाफट लाइब आजाओ लाइब आजाओ आवाज आजादी है लाइब आजाओ ओके ठीक है तैचुन को एक बार शेयर कर दो फटा फट और चीजों को फिर स्टार्ट करते हैं तैचुन को एक बार शेयर कर दो झाल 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 चलो प्रेशन को स्टार्ट करते हैं ओके ्रेश्या थे यह जैएраш 4,500 प्रेश्या घाङ्वार स्टार्ट करते हैं I have keen, interesting in teaching and given more than 900, 1000 plus selection, various government exams. So I teach biology and physics on this platform. So now all you are correct, NDA, Air Force, X and Y, Navy with India's largest learning platform. So all you get the plus subscription and you will get daily live classes, live tests and quizzes, unlimited essays and structure courses. तो हाँ, यह मेरा फिक्स टाइम है, योट्यूब टाइम भाई फिक्स है, हमन्त, देखो यूट्यूब पे यूट्यूब पे बच्चे में है, इवनिंग में, इवनिंग में तो 6 पीम, बहुत कुछ अगर प्रॉबलम होगी इशू होगा, तो ही अलका फूल का टाइम शिफ् वह मॉनिंग में 6 पीम है, और जो मॉनिंग का टाइम है बच्चे वह है आपका नाइन पीम्मॉनिंग का जो टाइम हो नाइन पी सिर्फ नाइन आम और येट लेकिन जो कलकी क्लास है वह 8 तर रोज वैसे 9 तर रोजवाश से 9 तो इक चौल पर रहा है, घुमित। डाउनलोड अनकेडमी लर्निंग एप इंडिया लार्जेस लर्निंग प्लैटफॉर्म सो अल्यूर इंस्टॉल दिस एप ठीक है एंड यू आर फॉलो ऑन अन दिस एप आई आई अल्सो टेक लाइव क्लासिस ऑन दा अनकेडमी एप पर अनकेडमी एप पर मैं फिजिक्स जल्दी जल्दी सब्सेप्शन ले सकते हैं ठीक और बहुत सारे मोर्दन फॉर्टी रंडर कोर्सी अर अबलेबल ऑन दा अनकेडमी तो अल्लॉक दा फ्री कंटेंट विद माइक कोड जी जीरो वन है ना अल्यू आर अनलॉक बाइव यूजिं दिस कोड जीरो वन ओके का मैं अनलिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ कई बच्चे कहे थे एक्टिव नहीं है ठीक है एक्टिव ए लिंक भाई एंड एंड एर फोर्स एक्सवाई नीवी का जो सब्सुप्शन है एक मंत का से सुट्रिप्शन सुस्टी नंवेड का इस मंस का देख सकते हैं ठीक है तो कोई भी सब्सुप्शन आप ले तो यह कोड यूज़ कर सकते हैं जीए जीडो वन इस कोड का इस्तमाल करके आप 10% का special discount पा सकते हैं किसी भी फीस पर तो यह तो बात थी बाई introduction की जितने भी बच्चे लाइव हैं मेरे साथ अभी ठीक जितने भी बच्चे लाइव हैं सबको नमस्कार सबको जैहिंद और चीजों को स्टार्ट करते हैं तो देखो बई तो आज का जो session रहने वाला है बच्चे आज का जो session है वो nervous system के उपर है तंत्री का तंत्र आज का जो session है बच्चे वो तंत्री का तंत्र है nervous system है और nervous system के अगर हम बात करें तो nervous किसी को देख के nervous होते हो पेपर में question को देख कर nervous होते हो ना तो nervous जब ही होते ह जब तुम्हारे अंदर दिमाग होता है अगर बच्चे वहीं तुम्हारे अंदर दिमाग नहीं होगा तो नर्वस कहां से होगे तो नर्वस होने के लिए दिमाग का होना भी जरूरी है है कि नी नर्वस होने के लिए दिमाग का होना कितना जरूरी है बहुत जरूरी है तो इस सिस्टम में हम दिमाग को ही पढ़ेंगे माइंड को ही पढ़ेंगे इस सिस्टम में हम बेसिकली क्या पढ़ेंगे ब्रेन के बारे में पढ़ेंगे ब्रेन के बारे में स्टुडी करेंगे और basically क्या करता है nervous system में हम basically जो पढ़ते हैं वो basically हम इसको दो part में divide करके पढ़ते हैं कि एक तो जो decision ले रहा है जो बंदा decision कौन कौन लेता हमारे statement decision लेता हमारा brain और हमारा spinal cord आपने साथ पहली बार सुना होगा मेरे मुझ से spinal cord नाम की किसी बच्चे को पता है कि spinal cord decision लेने काम करता है और अगर पता है तो ये भी बताना कि क्या decision spinal cord लेता है बाकि आगे तो हम पढ़ाएंगे पता है किसी को spinal cord decision लेने का भी काम करता है किसी को पता है यहां पर नहीं पता कोई बार नहीं है आगे पढ़ेंगे है ना जो मैं रीड की हट्टी होते है उसके बीच बीच ओ बीच एक एक नस जाती है cord जाती है ऐसे निकल के दिमाग के पिछले इससे से निकल के जाती है यह हमारा अगर brain है ब्रेन के पीछे से है ना जो एक गुद्धी है पीछे की तरफ वहां से नस जाती है नीचे नीचे की तरफ निकल करते है इसी को हम क्या कहते है बच्छे में जो दिशिजन को नर्वस सिस्टम में हम क्या पड़ेगे जो डिशियन लेता है और जो दिशिजन भेषते यह चीजय हमकिआoles सिस्टम है ने उड़ते हैं this is the nervous system this is what this is the nervous system and nervous system is divided into two parts central nervous system and peripheral nervous system PNS ठीक है दो part में divide होता है nervous system एक तो CNS होता है और एक है PNS CNS में दो चीज़े आती है CNS जो है जो central nervous system है वो basically क्या करता है central nervous system basically बच्चे यह decision लेता है central nervous system क्या करता है यह decision लेता है it takes decision और peripheral nervous system जो है यह क्या करता है peripheral nervous system क्या करता है यह message को जो CNS के द्वारा message decision लिया गया है उस message को body के अंदर transfer करता है शहीर के अंदर transfer करता है ठीक है उस message को कहां transfer करता है बड़ी के अंदर transfer करता है समझ गए तो nervous system takes decision ठीक central nervous system ये के लिए सरकार है CNS है ये के लिए सरकार के नीचे जो officers है वो है जो कि decision को transfer करेंगे ठीक है भी तो इस तरीके से जो nervous system वो दो part में divided है CNS में दो part आते हैं decision linear calm दो चीजों का एक तो brain और एक है spinal cord ये दो जोनों चीजे हैं ये क्या करते हैं decision लेते हैं peripheral nervous system फिरसे हमने दो part में divide किया है इनकी बात हम बात में करेंगे बात के session में करेंगे part two में इसकी बात करूँँआ PNS की आज जो मैं बात करने वाला हूँ वो CNS की बात करूँँँआ में रूप से TNS में भी ब्रेन की बात करूआ है ठीक है अगर टाइम बचा तो इस्पाइल कॉड भी पढ़ाऊंगो लेकिन ब्रेन ही है तो अगर मैं एक कि मसलिक मोटा मोटी बात करूं तो नरुस सिस्टम जो है ना यह नर्वस शिस्टम आगागर आपके夏 Zeit कि जो 80% से क्षोन है एक्षा हो ब्रेन भी कवर करता है यह बात फाerg्या टबना लाए नर्वस शिस्टमम का जो 80 सेक्षन है बच्चे वह ब्रेन ही कवर करता है मनलब जातर कोशन अगर नर्वस सिस्टम से आजए तो ब्रेन से संबंद दिदाएंगे तो आज मैं ब्रेन कराने वाला हूँ आपका और इससे जो कुछ कोशन इंपॉर्टन वो कराएंगे बाकी नर्वस सिस्टम का पूरी तरह से अलग कोशन लेके भी आऊंगा मैं इसके से 30 कोशन का एक सैट लिखाएंगे नर्वस सिस्टम चूपर तो हम ब्रें की बात करते हैं सबसे पहले एक आता है आपका बेन मस्थिश्क एक आता है इस्पाइनल कॉडThe तो हुश इस तरीके से होता है और इस मस्थिश के पिछले हिस्से से थले पिछह नीचे नेक्ट पूरे सी एनस पर ये जो पूरा सी एन सह कira Nej बुरा मस्धिश्व होड स्पैन्यक्राइप छेले पहते ही पत्ल हुजाते है कि में रूप से लेयर मस्तिश्वी उपर की बता रहा हूं तो जैसे हमारा मस्तिश्व है देखो भई मालो बच्चे है हमारा ब्रेन है ठीक है मालो बच्चे क्या है हमारा ब्रेन है ठीक है और यह हमारा नीचे इस पैनल कॉर्ड है तो इस ब्रेन के अपर कवरिंग पे इस brain के उपर एक layer होती है इस brain के उपर एक क्या होती है एक layer होती है brain आप पूरा CNS ही कह सकते हो इस पूरा CNS पे एक layer होती है इस layer को हम कहते है meanings क्या कहते है meanings कहते है ठीक है और ये जो meanings है ये जो meanings है ये further three layers में divided है महलब एक मोटी परत होती है हमारे brain के उपर क्या होती है एक मोटी परत होती है जो की तीन सब layers में क्या है बच्चे divided है तीन सब layers में बटी हुई है जो उपरवाई layer है उपरवाई layer है उसे हम कहते हैं D, बीच वाली को A और सबसे नीच वाली को P मलब इन तीनों layer को मिला कर क्या बनता है इन तीनों layer को मिला कर हमारा meanings बनता है ठीक है हमारा meanings बनता है तो D stand for duramatter D stand for duramatter तो यह question आता है कि meanings की सबसे उपरी layer को क्या कहते है duramatter और meanings क्या है basically, meanings is the upper layer of the brain हमारे मस्तिश का जो उपरी layer है उसे meanings कहते है A stand for Arcanoid A stand for Arcanoid ठीक है, A कहा है बच्चे, Arcanoid है and P stand for Pyameter Pyameter जो है, वो सबसे नीचवाई लेयर है ठीक है, और देखो, इन लेयर्स के बीच में Liquid भरा होता है, एक दरवे पधार्त भरा होता है इन लेयर्स के बीच में क्या होता है बच्चे एक दरवे पधार्त भरा होता है, एक Liquid भरा होता है ठीक है, इस Liquid को हम क्या कहते है इस Liquid को हम बोलते है Cerebro Spinal Fluid क्या कहते है बहिया, इस Liquid को हम कहते है Cerebro Spinal Fluid ठीक, तो Question कैसा आता है, कि Minings के अंदर कौन सा Liquid होता है तो Minings के अंदर Liquid होता है Cerebro Spinal Fluid ठीक, मिनिंग्स के अंदर कौन सा लिक्विड होता है, बच्चे, सेरीब्रो स्पाइनल फ्लूड होता है, ठीक है, और मिनिंग्स जो है, वो कितनी लेयर से मिलकर बना है, तीन लेयर से मिलकर बना है, बच्चों समझ में, बात आई, बात आगी समझने सबको क्या नहीं, ठीक है, तो दिवरामेटर, आर्कनोईट और पायामेटर, ठीक है, ठीक है, एक तो यह था हमारा मिनिंग के बारे में देखते हैं कुछ बाते जैसे यह देखो यह मिनिंग है तो तो बिट्वी इसके लेन आर्ट फीटीशू कॉल मिनिक्स टी ले अर्ट इवर का इटीशू होता है आउटर दा इस्ट्रोंमा आउटर मॉस्ट लियर is named as the duramater जो सबसे bi-layer होती है और outermost layer होती हुशे हम क्या करते है duramater ठीक है तो जैसे हमारे मस्तिश का जो सबसे उपर तो bone है उसके नीचे है उसके नीचे brain है मांस वाला पार्ट है तो उसके नीचे है duramater है फिर arcanoid है फिर biomater है ठीक है ठीक तो जो duramater है यह जैसे था outer lining of the skull arcanoid contains the blood vessel तो arcanoid जो है question आता कि जो meanings है, meanings का कौन सा layer है जिसमें blood vessels होते है तो वो है arcanoid arcanoid जो है वो blood vessels होता है ठीक और इनके बीच की जो जगह होती है इनके बीच की जगह होती है तो उसमें क्या भड़ा होता है CSF भड़ा होता है cerebro spinal fluid भड़ा होता है यह बताया था ना भी मैंने पीछे cerebro spinal fluid cerebro spinal fluid भड़ा होता है इनके बीच में ठीक समझ गहे अच्छा एक चीज़ और बता देता हूं यहां चलते चलते जैसे एक शब्द है यहां पे periocetum है ना periocetum और इसके नीचे लिखा bone लिख रहा है बात यहां पे एक शब्द लिखा है periocetum और इसके नीचे का लिखा bone लिखा है तो अगर कभी भी कोशन आता है कि bone के उपर कौन सी covering होती है पूरे शरीर में हमारी जितनी भी bones है उसके ऊपर कौन सी covering होती है तो उसके ऊपर bones को पर जो covering होती है उसे हम क्या कहते है periocetum कोई भी bone हो तो यहां पे इसलिए periocetum उसके ऊपर है skin और इसी skin को ऊपर क्य होंगे बाल होंगे हमारे समझ गे बात को तो यह meaning क्या है अभी मैंने आपको upper layer बताई है अपने मस्तिश की upper layer के बारे में बताया है यह बात आगी समझ में चलो तो अब एक concept देखते हैं जड़ा एक concept देखते हैं बहुत ही खूबशूरस सा concept है एक concept देखते हैं बहुत अच्छा concept है concept क्या है कि हमारे पास एक fever आता है जिसे हम कहते हैं brain fever मलब जब हमें बुखार दिमाख में हमारा जब बुखार दिमाख में चड़ियाता है तो उसे हम क्या कहते हैं उसे हम एक शब्द देते है brain fever ठीक है, तो brain fever के नाम से दो बिमारियों को जाना जाता है ठीक है, अगर कोई वाइरस हमारे दिमाग में घुच जाए ठीक है, अगर कोई वाइरस हमारे दिमाग को प्रभावित करता है तो उसकी वज़े से अगर हमें fever आता है, समझ गए अगर कोई वाइरस हमारे दिमाग को प्रभावित करे और उसकी वज़े से हमें फीवर आए तो हम उसे क्या नाम देंगे ब्रेन फीवर तो ऐसा सिर्फ दो ही बिमारियों में होता है फीवर तरह से बहुत सारी बिमारी में आता है लेकिन उसका वायरस दिमार में नहीं चड़ता है उसका वायरस फेफडो में जाता है ठीक है तो brain fever को अगर हम समझें तो brain fever से हम दो बिमारियों को जानते हैं पहली बिमारी जो है वो है meningitis और दूसरी बिमारी है बच्चे encephalitis दूसरी बिमारी क्या है दूसरी बिमारी है encephalitis तो सबसे पहले meningitis को समझते हैं अभी मैं थोज दिर पहले बताया कि हमारे मस्तिष का जो सबसे अपर लेयर है उसे मिनिस कहते हैं मतलब यह मोटी चादर है और यह जो मोटी चादर हो तीन और लेयर से और नीचे है B-Piometer और इनके बीच में fluid भरा होता है ठीक है? Cerebro Spinal Fluid भरा होता है इनके बीच में कौन सा fluid होता है? Cerebro Spinal Fluid होता है ठीक है? जिसको मैं short form में लिख रहा हूँ CSF ये भरा होता है तो जो Cerebro Spinal Fluid है ना इसका काम क्या होता है? हमारे मस्तिश को ठंडा रखना, cool रखना ब्रेन को cool रखना है मस्तिश को क्या रखना भई? ठंडा रखना, cool रखना ठंडा, ठंडा, cool, cool ठीक? तो मस्तिश को cool रखने काम किसका होता है? Cerebro Spinal Fluid का होता है CSF का होता है ठीक है? यहाँ तक कोई कोई डाउट है तो बताओ कि यहां तक कोई डाउट है विच्छे तो यह ऐसा काम का है मस्तिश को कूल रखना मस्तिश को मस्तिश को ठंडा रखना ठीक है तो अगर जब भी हमारा CSF की मात्रा जब हमारे बॉड़ी में बॉड़ी कहा रहा हूँ मिनिंग्स के अंदर CSF का अमाउंट कम हो जाएगा ठीक है डाउन हो जाएगा तो हमारे जो मस्तिश को है उसका temperature क्या ओजाता है गलता है उसका temperature अ बढ़ जाता है इसकी वज़ासे हमें fever हो जाता है या फिर जब इसकी मात्रा इस liquid की मात्रा कम होती है पर इस means में क्या जाती है सूजन आ जाती है फ सर में दर्द होगा बहुत ज़्यादा इसी बीमारी को हम कहते है Mining Itis तो जब मींनिक्स में दिक्कत आती है तो उस बीमारी को हम क्या कहते है Mining Itis कहते है मिनिक्स कहते है ठीक है चालो तो अगर कभी भी कोशन आता कि मिनिंग जाइटिस बीमारी या ब्रेन फीवर जो है वो किस बीमारियों कहते है मिनिंग जाइटिस किस अंग से संबंदित है तो आप क्या बोलोगे ब्रेन से संबंदित है ठीक है अब दूसरी बीमारी है एंसे फैलाइटिस दूसरी बीमारी क हाइपो थैलमेस ब्रेन का एक ऐसा पार्ट है, और ब्रेन का एक हिस्सा है, जो की हमारे body temperature को regulate करता है, body temperature को क्या करता है, control करता हाइपो थैलमेस, इसका काम ही है, body temperature को control करने काम, इसका है भई, प्राची सिंग ब्रेन लेयर ठीक तो एंसे फेलाइटी से एक ऐसी बीमारी है जो कि हमारे हाइपो थेलेमस को प्रभावित करती है और हाइपो थेलेमस हमारे चरीर के बॉडी टेंपरेचर को कॉंस्टेंट रखता है, कंट्रोल करता है तो जब ये बीमारी हाइपो थेलेमस को प्रभावित करते हैं हाइपो थेलेमस में सूजन आ जाती है तो हमारे ब्रेन का भी टेंपरेचर बढ़ता है और साथ के साथ श्रहीर का भी बढ़ जाता है तो इसलिए इसको हम इन दोनों बिमारियों को हम brain fever कहते हैं तो आप एक कह सकते हो कि minigitis तो brain के उपरी हिस्से को प्रभावित कर दी है और encephalitis brain के आंतरिक हिस्से को प्रभावित करती है तो यह बिमारी जो है यह थोड़ी dangerous बिमारी है यह बिमारी कैसी है dangerous है और यह एक हलकी फुलकी बिमारी इतनी dangerous नहीं है देखेंगा इलाज ना हो तो dangerous तो होई भी है ठीक है तो dangerous यह किसके लिए यह dangerous जादतर बच्चों के लिए जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनके लिए dangerous है उनी को जादा भी बिमारी होती है आप अगर news पढ़ते हो तो आप देखते होगे कि हर साल जो बिहार है एक बिहार का एक जिला है इसे रफ कर दूँ बिहार का एक जिला है बिहार का एक जिला है भई मुझफर नगर हर साल मुझफर नगर में मुझफर नगर नी मुझफर पूर है मुझफरपुर तो मुझफरपुर एक जिला है बिहार में वहाँ पर हर साले बिमारी फैलती है और उस बिमारी को एंसेफलाइटिस को बिहार के लेंग्वेज में मुझफर नगर पुर के रेंग्वेज में इसे हम चमकी बुखार भी कहते हैं अगर आप रोज news सुनते हो तो daily basis पे तो आपको पता हो आज़िए तो question आ जाता है कि चमकी बुखार को और किस नाम से जाना जाता है एंसे फैलाइटिस और इस बिमारी को हम Japanese fever भी कहते हैं योगि ये बिमारी सबसे पहले जापान में देखी गई थी है ना और हर साल इससे कम से कम 500 बच्चे इंडिया में मरते हैं और जातर उसमें 90% जो बिहार और यूपी इस्टन यूपी में ही मरते हैं जातर जो बच्चे हैं ठीक है ये बात आई भाई समझ में बताओ भाई ये कहानी समझ भाई ही नहीं प्राची ये मन्त चलो आगे चलते हैं तो ये सारी कहानी है तो अभी तक हमने बात करी बच्चे हमने बात करी मिनिंग्स की जो कि ब्रेन का अपर लेयर होता है अब हम ब्रेन के अंदर चलते तो देखो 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 देसिजिता होड़ इस्ट्ogn Ganz और ons में इसको समझा देता हूं तो हमारे brain का जो four brain है, जो उपरी वाला brain है, उसके चार लोब है, एक है temporal lobe, ठीक है, एक है frontal lobe, ठीक है, एक है parietal lobe और एक है occipital lobe, यह याद होना चाहिए आपको, हर साल question आता है, temporal lobe, frontal lobe, parietal lobe और occipital lobe, ठीक है, और occipital lobe, ठीक है, तो these are the four lobe, mostly जो चीजे हैं, वो इनी से control होती है, ठीक है, frontal lobe, parietal lobe, occipital lobe और temporal lobe, ठीक है, इनी से जो चीजे हैं, वो control होती है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो अगर देखो, एक और concept देखो, जो बच्चे यहाँ पर confused रहते हैं, अगर कोई भी अगर कोई पूछता भाई टाइपस ऑफ ब्रेन बताओ ब्रेन कितने प्रकार का होता है ब्रेन को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है तो ब्रेन को बेसिकली डिवाइड किया गया है ब्रेन को बेसिकली डिवाइड किया गया है तीन पार्ट में कौन-कौन सा एक तो हो हम कहते हैं मर्द्यमस्तिश्क जिसम क्या कहते हैं मर्द्यमस्तिश्क और एक होता है विच्छे हिंड ब्रेन हिंड ब्रेन जिसे कहते हैं पश्च मस्तिश्क है इससे हम क्या करते है हिंड ब्रेन या पश्च मस्टिश ठीक है तो 4 brain निज्ट ब्रेन और हिंड ब्रेन तो ब्रेन को इस तरह से हमने डिवाइड क्या है लेकिन इसका डिवीजन जो आलग-अलग बुक में अलग-अलग तरीके, से मिलता है। हिंदी में। अच्छा हिंड ब्रेन, थीक है। इंड मरें पर्ष्च मच्ठी. तो फ्वर ब्रेन क्या है ? अगला वाला हिस्सा है। इससे structure मी ज़दा समझो। तो ये जो उपर वाला हिस्सा है ना ये वाला पूरा हिस्सा ये 4Brain है जो मैंने लोब बताएं आपको अलग-अलग जो बच्चे लोब आपको बताएं है वो क्या है वो है आपका temporal lobe हो गया, frontal lobe हो गया parital lobe हो गया और occipital lobe हो गया यह पूरा जो हिस्सा है this is the part of a forebrain उपर वाला हिस्सा ठीक है उपर वाला जो हिस्सा है this is the part of the forebrain है ना, बीच वाला जो हिस्सा होता है ठीक है, यहाँ पर एक हिस्सा होता है नीचे की तरब यहाँ पर एक हिस्सा होता है, इसके पीछे होता है, यहाँ पर हिस्सा है, इसे mid brain कहते है, और यह सारा जो है, यह four brain, hind brain है, sorry, जैसे medulla हो गया, cerebellum हो गया, पॉन्स हो गया, तो पॉन्स, medulla, यह, यह, और यह, cerebellum, यह आपका क्या है, यह basically आपका hind brain है, समझ गए बात को? बात आई, बच्चे समझ में कि नहीं? पॉर ब्रेन में basically जो चीज़े आती है, वो कौन-कौन सी आती है, जैसे आता है, cerebellum, sorry, एग निनुट, तो देखो भई, पॉर बेन में जो चीज़े आती है, वो आती है, cerebrum, cerebrum आता है, इसके बाद आता है आपका, इसके बाद आता है, hypothalamus, या इसको thalamus भी बोलते हैं, hypothalamus, पॉरकि थalamus के अंदर ही hypothalamus होता है, तो थalamus भी लिख सकते हैं इसको, ठीक है? और एक आता है, एक आता है, brain stem, एक क्या आता है, brain stem आता है, यह four brain का basically part होता है, mid brain का, mid brain में basically हम इसको divide नहीं करते, इसमें एक cortex part आता है, एक ही part आता है, इसमें cortex, cerebral cortex, इसमें कहा सकते हैं, हिंड brain में जो है, वो आता है, pons, cerebellum, और medulla, अब देखो, यहाँ figure में देखो, तुम लोग figure में देखो, four brain में क्या क्या आएगा, four brain में आएगा, temporal lobe, frontal lobe, parietal lobe, और occipital lobe, देखो यह जो चार lobe है, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, यह चारों लोग जो है, वो मिलकर किसको बनाते हैं, यह मिलकर बनाते हैं, cerebrum को, मतलब हमारे brain का जो सबसे बड़ा भाग है, वो कौन सा है, cerebrum है, it is the largest part of the brain, यह जो कि brain का 80% part यह cerebrum ही cover करता है, ठीक है, उपर वाला जो इससा होता है, तो यह 4 लोग मिलकर किसको बनाते हैं, cerebrum को बनाते हैं, ठीक है, इसके बाद, cerebrum के बाद आता है आपका thalamus, जैसे मैंने बताए था, यह 4 brain का part है, hypothalamus, hypothalamus, यहीं होता है, मटर के दाने जैसा होता है, छोटा सा, ठीक है, इसके बाद आता आपका brain stem, यह जो है, काला काला से जो फैला हुआ है, यह brain stem, यह 4 brain का part है, ठीक है, brain stem, घर की लुगाई, hello sir, नाम तो बड़ा अच्छा रखा तुमने घर की लुगाई, दूसरा नाम नहीं मिला भई, चलो, ठीक है भई, तो यह था 4 brain की बात करी हमने, 4 brain अगर कभी भी कोचना आता है, कि सेरीब्रम कितने लोप्स में डिवाइड है, तो सेरीब्रम इडिवाइड इंटो 4 lobes, temporal lobe, frontal lobe, parietal lobe और occipital lobe, इन चारो को मिला कर क्या बोलते हैं, सेरीब्रम बोलते हैं, largest part of the brain, फिर दूसरा आ गया थेलेमेस या हाइपो थेलेमेस बोल दो, और तीसरा पार्ट आ गया brain stem, तो this is the four brain, mid brain की बात करें, तो mid brain को दूसरे कलर से दिखा रहा हूँ, लाल कलर से भाई four brain को दिखाया है, mid brain को blue color से दिखाते हैं, तो mid brain में ये एक पार्ट आता है, cerebral cortex, क्या आता है, cerebral cortex, जो फूल परतिसा बना है, ठीक है, cerebral cortex, या mid brain, किसी-किसी बुक में से mid brain ही लिखा होता है, ठीक है, एक कोशन आता है, मतलब सेरीब्रल कॉर्टेक्स को मिड़ बेन कहते हैं, या किसी-किसी बुक में, सेरीब्रल कॉर्टेक्स की जगह ही mid brain लिखा होता है, ठीक है, ये चीज़, देख लो भी, तो ये कोशन आता है कि सेरीब्रल जो कॉर्टेक्स है, या mid brain है, इसको कौन घेर के रखता है, कवर करके कौन रखता है, तो आंसर हो जाएगा, सेरीब्रलम, कौन कवर करके रखता है mid brain को, mid brain is covered by, किसके द्वारा, mid brain is covered by, mid brain is covered by, सेरीब्रलम, सेरीब्रम अलग चीज़ है, और सेरीब्रम अलग चीज़ है, सेरीब्रम is a part of four brain, और सेरीब्रम is a part of, सेरीब्रम is a part of hind brain, तो कोशन आ जाता है, कि mid brain जो है, वो किसके द्वारा cover होता है, सेरीब्रम के द्वारा cover होता है, ठीक है, hind brain के पार्ट कौन कौन से है, तीन पार्ट है, कौन सेरीब्रम और मैंडूला, ये बात आगी समझ में भई, किसी कोगर doubt है, एक भी चीज में तो पूछ लो, अच्छा, हमारे घर में लड़कियां बहुत है, तो इसलिए तुम घर की लुगाई हो गए है, चलो अच्छी बात है भई, पहले ये बताओ, ये चीज समझ में आई की नहीं, अच्छी क्लास का है, अरे भई, कहां सोते रहते हो भई, फिजी सी क्लास एप पर चलती है ना, अभी यूट्यूब पर मैं बायों ले रहा हूं, फिजीक्स आज मैंने सुबह से दो क्लास ले ली वही, एप पर फिजीस की, तो एप पर ले ली अगरों, ठीक है, एप पर मुझे फॉलो कर लो, जब भी भी मैं क्लास रखूँगा, वो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, ले कहीं? हुआई बाएगा ले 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 लेवागे हागे, मता बाई चालो गर की लुगाई सदा बहुत अच्छा पढ़ाते हो थैंक्स भाई थैंक्स डिस्क्रिप्शन का तो मैं एक बार टेक्निकल टीम से बोलूँगा हेमन्थ है ना योगी ये जो चीजे हैं टेक्निकल जो चीजे हैं ये मैं नहीं करता हूँ ठीक है तो एक बार आज टेक्निकल टीम से बात करता हूँ है है ना तो यह सारी चीज़ें अटेच करा देते हैं ठीक है अनकेडमी प्रोफाइल वेगर अटेच करा दूँआ ठीक है भी चलो तो आगे चलते हैं बच्चे तो यह सारी तो बाते हो गई और किसी कोई डाउट है तो बताओ लेकिन बच्चे कुछ बुक्स में ब्रेन को डिवाइड करने का तरीका अलग है पुछ बुक्स में अलग है तो मैं हर एंगल से आपको चीज़ें समझाना चारा हूँ ताकि आप कभी भी कहीं और से भी पढ़ो, किसी बुक में से पढ़ो, तो कवोगी सर ने गलत पढ़ा दिया, तो ऐसा नहीं है, एक ये आसान तरीका है, जिससे आप चीजों को असान से समझ सकते हो, लेकिन कुछ बुक्स में अलग है, तो उस तरी, उस वे में भी हम चीजों को समझते हैं, है ना, चीजे वहीं है, लेकिन समझने का तरीका लगए, जैसे कुछ चीजे जो हैं, वो इस तरह से डराइब की गई है, जैसे अगर कोशन आता है कि ब्रेन को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, तो आप लिखो कि तीन, ठीक है, लेकिन कहीं कहीं ऐ पार्ट है, यह सबसे बड़े-बड़े पार्ट है, तो इस तरीके से भी चीजों को जो है, वो डिवाइड किया गया है, ठीक है, इस तरीके से भी जो चीजे हैं, वो डिवाइड की गई है, तो एक एक करके चीजों को समझते हैं, और फिर आगे हम चलेंगे, ठीक है, तो स तीरों चीजों की हम जरा एक बार बात कर लेते हैं उपर-उपर से, देखो भई, तो सबसे पहले हम बात करते हैं भई, सेरी बेलम, सेरी ब्रम की, सौरी, सेरी ब्रम, तो सेरी ब्रम की अगर हम बात करें, सेरी ब्रम is divided into four lobes, एक तो frontal lobe, temporal lobe, occipital lobe, और parietal lobe, मैं पूरा-पूरा नाम नहीं लिख रहा, frontal lobe, temporal lobe, occipital lobe, parietal lobe, वैसे अगर all over पूछा जाता है कि सेरी ब्रम का क्या काम है, तो सेरी ब्रम हमारे दिमाग का सबसे बड़ा पार्ट है, it is the largest part of our brain, it is what? It is the largest part of our brain, हमारे मस्तिश्च का सबसे बड़ा पार्ट होता है, largest part of our brain होता है, ठीक है, और सेरी ब्रम जो है, हमारी जो आदते हैं, ठीक है, बोलने का तरीका, पढ़ने का तरीका, लिखने का तरीका, आदते जो है, ठीक है, या हम जब किसी से चीज से, किसी से conversation करते हैं, ठीक है, या जो बच्चे हमारी यादाश है, यादे हैं, ठीक है, उसने मुझे धोखा दिया, वो मुझे छोड के चला गया यह छोड़के चलीक तो यह जो यादे हैं भई यह सारी की सारी कहां स्टोर रहती है सैरी वरम में अभी में जो आपको पढ़ा रहा हूं वो जो knowledge है कहां है यह सैरी ब्रम में स्टोर हो रही है तो इसमें भी हर चीज़ का अलग-अलग लोब में चो चीज़े हैं अलग-अलग इस्टोर होती हैं अलग-अलग लोब में अलग-अलग चीज़े यूज इस्टोर होती हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं फ्रेंटल लोब की हम बात करते हैं सबसे पहले तो frontal lobe is a section of the brain located in the front of the head, है न, frontal lobe is involved personality, characteristics and movement, degeneration of smell usually involves the part of the frontal lobe, तो जो personality है, हमाई जो personality है, हमाई जो आदते हैं, ठीक है, वो कौन कंटोल कर रहा है, habit को कौन कंटोल कर रहा है, frontal lobe कंटोल कर रहा है, इसको frontal इसलिए बोलते हैं कि यह सबसे बड़ा section और सबसे front में होता है, यह आगे, आगे की तरफ, यह जो माथे के आगे की तरफ जो लोब है, इसम क्या कहते हैं, frontal lobe कहते हैं, है न, तो smell को पहचानना, decanation of smell, किसी चीज की दुरगन को पहचानना भी किसका काम है, frontal lobe का ही काम होता है, ठीक है, जैसे घर में कोई चीज बन रही है, गाजर का हलवा बन रहा है, तो आप सुन कहीं पहचान लोगी, चलो आज तो गाजर का हलवा बन रहा है, शाही पनीर बन रही है, तो आप सुन इस तरीके से आप चीजों को समझ सकते हैं, एक नेक्ट, ठीक है, तो देखो भई, हमारे दिमार्ग में जितनी भी स्मेल रहती हो, कहां रहती हो, frontal lobe में, अब दूसर लोब की बात करते हैं, पराइटल लोब, दूसर लोब का है भई, दूसर लोब है बच्चे, पराइटल लोब, तो पराइटल लोब जो है, वो middle part of the brain में है, देखो कहां पर है, यह भी चमल लोब है कहां पर, तुम्हें पता होना चाहिए ना, तभी तो दिमाग में बैठेगा, यह पराइटल लोब है, यह नीला वाला, यह पराइटल लोब है, तो पराइटल लोब कहां होता बच्चे पराइटल लोब होता है, middle part of the brain में, है ना, पराइटल लोब क्या करता है, helps a person to identify object and understand spiritual relationship, है ना, किसी भी परसन को पहचानने की जो शक्ती है, आप यह कहां सक्चे पराइटल लोब में हमारी याददाश होती है, याददाश होती है यह तो मेरा दोस्त है, यह दुश्मन है, है ना, ठीक है, यह माता है, यह पिता है, यह आपका teacher है, जो आपको पढ़ा रहा है, ठीक, तो किसी चीज को पहचानने की शक्ती, ठीक, किसी चीज को पहचानने की शक्ती वो कहां होती है, पराइटल लोब में, किसी बंदे से आपका क्या relation है, यह सारी जो knowledge है, यह कहां हो तो ये knowledge भी ये information भी कहा जाएगी parietal lobe में जाएगी और body में कोई touch कर रहा है कोई भी चीज चुब रही है कोई चीज टच हो रही है तो ये भी चीज जो है वो कौन पहचानेगा ये भी चीज आपका parietal lobe भी पहचानेगा ठीक है तो frontal lobe आपकी habit को बता रहा है अभी मैंने बता है ना personality character strip को बता रहा है कि आपकी personality कैसी है तो एक तरह से आपकी आदतों को जो है वो कौन इंगित करता है frontal lobe आपकी आदते कहां इस्टोर होती है frontal lobe में ताम किसी बंदे से आपका क्या relationship है, आपके माता-पितá'ाइ, यह सब परायटल लोब के अंदर होता है। इसके अलावाच जो अगर आपको पेन हो रहा कहीं पर तो भी वो पराइटल लोब information देता है आपके body में कुछ रिटाच हो रही है तो भी वो पराइटल लोब ही information देता है तो ये दो लोब बताए और दोनों लोब जो है किसका part है सेरी ब्रम का part है ठीक है अब हम बात करते हैं occipital और temporal lobe की ठीक है बई occipital और temporal lobe की बात करते है तो देखो भाइ occipital lobe is a back part of the brain that involves with vision ठीक है occipital lobe जो है वो सिफ और सिफ vision को बताता है vision ठीक है यहाँ पर द्रस्टी की चीज़ें समबंदित होती है जैसे आप जो भी कुछ देखते हैं तो उसकी information occipital lobe में चली जाती है ठीक है जैसे आपने कल किसी को देखा होगा ठीक है आज अभी मुझे देखने हैं लेकिन आपको याद होगा कि भाई हाँ मैंने class देखी थी तो वो information कहां जाएगी occipital lobe आँखों से जो लोब जुड़ा होता है कौन सा लोब जुड़ा होता है हमारा occipital lobe जुड़ा होता है हमारी आँखों से कौन सा लोब जुड़ा होता है हमारा occipital lobe जुड़ा होता है ठीक है temporal lobe temporal lobe जो है the slides of brain temporal lobe are involved in the short term memory जो short term memory होती है speech musical rhythm some degree of smell recognition पूरा तो नहीं लेकिन कुछ हद तक तो यह कोश्चन आता है कि जो smell-licanization है वो कौन-कौन से दो लोग बताते हैं एक तो temporal लोग बताता है और एक है frontal लोग लेकिन अगर question इस तरह से आ जाए कि भाई smell जो है वो किस लोग का part है smell-licanization किस लोग का part है और उसमें option में frontal भी और temporal भी है तो आप क्या लगाओगे बता भी आप क्या लगाओगे अगर smell-licanization आ जाता है एक्जाम में और उसमें option में frontal भी और temporal लोग भी है तो कौन सा option चूज करोगे कौन सा option चूज करोगे बेठा लुक्का तो मार दो हूं हां फ्रेंटल बिल्कुल सही फ्रेंटल चूज करो गया ना व्योंकि टैंप्रोरल भी है लेकिन फ्रेंटल जो है वो कुछ हद तक है सम डिग्री ओफ इस नलिवनिशन है पूरा नहीं है ठीक है फ्रेंटल लोग चूज करोगे बिल्कुल सही तो यह तो बात हुई हमारी कि सैरीब्रम की यह तो बात हुई हमारी किसकी सैरीब्रम की बात हुई अब हम बात करते हैं हाइपो थैलेमेस की बात करते है देखो भई हाइपो थैलेमेस जो है हमारे बॉड़ी एक बहुत ही इंपॉर्टन पार्ट है basically जो hypothalamus है इसको हम master of master gland कहते हैं यह इसका नाम एक hypothalamus is also known as the master of master gland इसको master of master gland कहा जाता है, क्यों कहा जाता है योकि hypothalamus control करता है control करता है इसको pituitary gland को किसको control करता है pituitary gland को push grantee को जब मैं आपको hormone वाला chapter पढ़ाऊँगा तो उसमें इस gland के सारे function बताऊँगा और बताऊँगा की कहा कहा से कौन कौन से hormone निकलते हैं pituitary gland कौन से hormone छोड़ता है hypothalamus कौन से hormone छोड़ता है hypothalamus भी hormone छोड़ता है लेकिन यहां पर नहीं पढ़ेंगे हम hormone वाले chapter में पढ़ेंगे तो pituitary gland को एक control करता है और pituitary gland का nickname क्या है pituitary gland का nickname है master gland हिंदी में pituitary gland को हम बोलते हैं push grantee हिंदी में इसको बोलते हैं push grantee बोलते हैं ठीक है तो अब यह master gland को control करता है तो इसलिए हम क्या कहते है hypothalamus is also known as the master of master gland अब hypothalamus का कारे क्या है what is the work of hypothalamus इसका बच्चे कारे क्या है hypothalamus का राची विलकुल सही विलकुल सही वेटा जो pituitary gland है it is also called the master gland and hypothalamus controls the pituitary gland so it is called the master of master gland most important question है यह so it is called the master of master gland hypothalamus का कारे क्या है work क्या है hypothalamus का करता है it controls इसको it controls the body temperature हमारे शरीर के तापमान को नियंतित करने काम के इसकरा है hypothalamus का जैसे हम paracetamol खाते हैं बुखार हो जाता है paracetamol खा लेते हैं paracetamol खा लिया तो paracetamol जा करता है hypothalamus पर अटेक करता है बाई चल तू जल्दी से अपना जो temperature तुने बढ़ाया है उसको कम कर फटा फट ठीक है तो body temperature कंट्रोल करने काम किसका है hypothalamus का है ठीक है अच्छा इसके लागा और भी इसके काम है जो feeling of satisfaction है जो बच्चे feeling of satisfaction है feeling of satisfaction स्रप्ती की भावना जी से कह सकते हो किसी भी चीज का satisfaction हो सकता है ठीक है नीमू सुलाइड हाँ नीमू सुलाइड भी लेते हैं नीमू सुलाइड जो है वो basically pain और fever के लिए दोनों है सिर्फ जो नीमू सुलाइड होता है वो pain के लिए होता है और नीमू सुलाइड प्लस परसेटमोल भी आती है तो वो fever में भी काम करती है ठीक है यह मनत तो देखो भाई feeling of satisfaction जो है वो कौन देता हाइपोतलम है जैसे आप पढ़ रहे हो मैं पढ़ा रहा हूं तो मेरे पढ़ाया हुआ से आप satisfy हो की नहीं ऐसा तो नहीं लग रहा कि आप मास्टर ने आधा ही पढ़ा दिया या आप जैसे खाना खाने बैठे मम्मी ने चारी रोटी रेदी ख़़ाने को चार रोटी रेदी और आपको आज खाना टेस्टी बना तो आपको छे रोटी खानी है तो भाई satisfaction निमली चार रोटी में तो डेली तो चारी खाते तो आच्छा है खारे हो तो हम भी कहेगी बाई दो रोटी फाल तू कैसे खा रहा तू आज काम बढ़ा दिया वेरा समझ गया बात को तो feeling of satisfaction यह जो त्रपती की भावना आती है ना अंदर से किसी भी चीज को ले कि है ना चाहे आप मालो मॉमोज खाने गए टिकी खाने गए पीजा खाने गए है ना उसको ले के कि भाई हाँ आप तो satisfy हो गए इसको खा के ठीक है या और भी कई सारी चीजे है ठीक है चाहे वो किसी को देख कर satisfaction हो जाए ठीक है जैसे कभी वे भी होता ना भाई उनके बि या हमें जब भूख लगती है या प्यास लगती है कि भाईया हमें कितना पानी पीना है कब पानी पीना है कब हमें भूख लगती है कब इटिंग कितना खाना है कब खाना है तो यह जो information है यह सारी की सारी कौन केरी करता है यह सारी की सारी hypothalamus केरी करता है ठीक है यह बाता क ये बात खी वे उन ये बात अगी वे उन और बच्चे बढ़ी तवेड़न करो और भी बच्चे समझ में आई की नहीं आई पो थले में समझ में आगया हुँ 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 ठीक ठीक अभी अब आते हैं ब्रेन स्टेंप पे देखो यह थोड़ा सा जो पार्ट है ने ब्रेन स्टेंप यह थोड़ा सा कन्फ्यूजिंग है जैसे अगर हम इस्ट्रक्चर में देखते हैं रिस्ट्रूक्चर में देखते हैं इस लिकी जो ब्लैक वाला पाठ है यह सारा में इस टुटा हुआ यह बटा हुआ बहुत युद्ध पर को भी कुछ हर्णत म焦 आप अर्ध घेर हुए आसे इस तरह से बता जो रहे हैं तो एक कोशन डेने स्टाथ कि जो ब्रेन इसटेम है ना वह कौन-कौन से मतलब ब्रेन के किस-किस पार्ट को कवर करता है किस-किस से मिलकर बना हुआ तो brain stem covers the mid brain जो मद्य मस्तिश्क है पॉन्स और मैडूला है इन तीनों चीजों को यह cover करता है ठीक है यह question याद रखना important question है यह थोड़ा सा important question है ठीक तो brain stem covers the mid brain पॉन्स और मैडूला इनको connect करता आप उसमें connect करा जैसे पॉन्स इससे connect है और मैडूला भी तो इन सब को मिलाकर हम क्या कहते है बेडी स्टेम कहते है ठीक है तो बेडी स्टेम के अंदर बेसिकली जो functions है वो यही है जो इनके function है ठीक तो मैं अभी आपको mid brain का function बनाऊंगा पॉन्स का बताऊंगा मैडूला का बताऊंगा ठीक और फिर चीज़ें को आगे लेकर चलेंगी तो देखो भाई सबसे पहले हम बात करते हैं mid brain की सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी mid brain की की बात करते हैं मध्य मस्थिष की बात करते हैं तो देखो भाई जो मिड़ ब्रेन है मिड़ ब्रेन जो है सबसे छोटा ब्रेन होता है जो मिड़ ब्रेन कंट्रोल किसको भई यह कंट्रोल करता है आखों को और कानों को है ना बेसिकली यह और आखों को आई को इन दोनों को यह कंट्रोल करता है ठीक है आखों को और कानों को यह कंट्रोल करता है यह और आई को यह कंट्रोल करता है तो यह मिड़ ब्रेन का हिंड ब्रेन की तो हिंड ब्रेन में बच्चे क्या क्या बताया था मैंने हिंड ब्रेन में क्या क्या बताया था हिंड ब्रेन में बताया था पॉंस टैरी बेलम और मैडूला तो देखो भाई सबसे पहले हम बात करते हैं पॉंस की सबसे पहले हम बात करते हैं पॉंस की तो पॉंस जो है brain stem के अंदर located होता है और ये control करता है हमारे eye और face moment को जैसे आखों का फड़ाना हो गया है ना face का जो moment हो गया ये सब controlling power जो है वो किसके अंदर होती है ये सारे जो चीजें हैं वो control करता है PONS PONS का एक बहुत important function और भी है It also controls the respiration हमारे शरीर के अंदर जो श्वशन हो रहा है respiration हो रहा है उसको भी control करने काम जो है वो PONS का होता है ठीक है? उसको भी जो control करने काम जो है वो PONS का होता है ठीक है? अब बाताई करते हैं भई सैरी बेलम की सैरी बेलम जो है ये बेसिकली इसका जो function है ये voluntary muscle movement सैरी बेलम जो है हमारी मानस्पेशियों की गती को control करता है ठीक है मानस्पेशियों की गती को जैसे भई आप अभी notes बना रहे होगे साथ के साथ हाथों से लिख रहे होगे तो जो लिख रहे हो अंगलियों से वो मांस्पेशी गती होगी आप चलते हैं तो वहाँ पर मांस्पेशी गती होगी तो आपका चलना, दोडना, लिखना तो कोशन ऐसे नहीं आएगा कोशन कैसे आएगा कि writing, लिखना, दोड़ना, है ना, running, walking, ठीक है, इन सब को कौन control करता है, तो जहां भी मानसपेशी की गती होगी, muscles movement होगी, वहाँ पे control होगा, सेरी बेलम का, और muscle movement कैसे होनी चीए, voluntary होनी चीए, voluntary का मतलब होता है, अच्छिक, जो अपने मन से हो, है ना, इसके अलावा, हमारी body के posture को, balance को, equilibrium रखता है, है ना, जैसे अगर किसी भी बंदे को, paralysis हो जाए, तो अपने शरीर के भार को समाल नहीं पाता है, समझ गे, तो ये काम होता है, कि इसका सेरी बेलम का, तो सेरी बेलम बेसिकली, इशों की गती, muscle moment, जो voluntary muscle moment है, वो कौन कंट्रोल करता है, बच्चे, वो कंट्रोल करता है, हमारा सेरी बेलम, it is controlled by the सेरी बेलम, ठीक है, यहाँ तक बात आई समझ में, यहाँ तक बात आई समझ में, भाई, ठीक है, अब देखो, मैडूला क्या कंट्रोल करता है, तो मैडूला कंट्रोल करता है, भाई, हमारा, अगर हमें छीक आ रहा है, स्नीजिंग, छीक आ रहा है, टॉफ आ रहा है, कफिंग, वामिटिंग, उल्टी आ रही है, ठीक है, यह सारी चीज़ें, इसके अलावा, हमारा जो बीपी है, ब्लेड प्रेशर है, ठीक है, ब्लेड प्रेशर है, यह सारी जो चीज़ें है, कंट्रोल करने काम किसका होता है, medulla का control करने काम होता है और medulla हमारे brain का सबसे अंतिम पार्ट है, सबसे last part है it is the last part of our brain यह हमारे brain का सबसे बच्चे अंतिम पार्ट है last part है तो यह था brain के अलग-अलग parts जो मैंने आपको समझाए और बताए ठीक अब next class में बच्चे मैं brain का अभी इस section में मैंने आपको क्या बता है, brain के बारे में बताई साही चीज़े, next section में start करूँगा spinal cord से जो की morning में रखा है कल morning में 8 वजे YouTube पर यह 8 एम पर यह session रखा है, जिसमें spinal cord और कुछ TNS के बारे में चीज़ों को बताएंगे आपको ठीक, अच्छा एक चीज़ और देख लो, चलते चलते कुछ questions बतावई outermost layer of cranial appendage cranial appendage कहते है meanings को, meanings का outermost layer कौन सा होता है what is the outermost layer of meanings starting बताए था what is the outermost layer of meanings ठीक है तो जो outermost layer है meanings का वो क्या है भई, duramatter है ठीक है, व्योंकि meanings जो वो तीन पार्ट में डिवाइड है इस तरीके से, हैना सबसे उपर D, Dep, D, A, P duramatter, arcanoid और pyamatter, तो इसका answer क्यों हो जाएगा बच्चे, duramatter हो जाएगा next cranium millings is close approximately of the brain है ना, तो सबसे उपर तो duramatter होता है, बीच में arcanoid होता है, सबसे नीचे क्या होता pyamatter होता है, और इसके नीचे अमारा brain होता है मस्तिश होता है तो कौन सा meanings का कौन सा हिस्षा brain के सबसे close है मिनिंग्स का कौन सा हिस्सा ब्रेन के सबसे क्लोज है तो सबसे क्लोज कौन सा हिस्सा है भई सबसे क्लोज कौन सा है बिल्गूल सही भई सबसे क्लोज है पाया मैटर ठीक है सबसे क्लोज क्लोज कौन सा है पाया मैटर और सबसे उपरी वाला डिवा मैटर बीच का अगर पूछते हैं तो arcanoid next this part of human brain is also known as emotional brain emotional brain कहते हैं this part को human brain के this part को emotional brain भी कहा जाता है यह है आपका limbic system limbic system is also known as the emotional brain limbic system is a set of structure of the brain डेट डील्स विद इमोशन सेंड दा मेमोरी इट रेगुलेट था अटोनॉमिक और एंडोक्राइन फंक्शन तो रेस्पॉंस इमोशनल इस्टिमलाई इट आलसो इंवल्वें रेइनफॉर्सिंग बिहेवियर ठीक है तो यह एक इंपॉर्टन कोश्चन है इमोशनल ब्रेन क सिस्टम को ओँ ह कि अकिषय निम्बिक इस्टमने पूरे ब्रेज में फैला होता है घख जो है अगर हॉइव्पोथ्रम्स में इंजरी हो जाती है तो क्या होगा अब देख वहॉए उप्र опасender करता है बॉइ टेंपरेचर को नहां अभी्षी दिंग को खाने को पीने को इडिंग वज़ारा को लोको मोशन यह तो होगा नहीं कि लोको मोशन को कंट्रोल कौन करता है इसके बाद एक्जीक्यूटिव फंक्शन लाइंग डिसीजन मेकिंग यह भी सेरिवरम का पाट है फ्रेंटल लोक का पाट है अब बात आता बचा क्या है रेगुलेशन और बॉडी टेंपरेचर क्योंकि बॉडी टेंपरेचर कंट्रोल करने काम किसका है हाइपो थेलमेस तो इसका आंसर काट करते ही और यह सारी चीजे मैं 산 Fucking आपको कराई तो आशा करता हूं और अच्छा लगाओंगा ब्रेन आपको समझ में आया हुआ humor किणí और अच्छी तरसे चीजों को समझाओं ठीक है और अच्छी तरह से चीजों का आप समझ पाएं ठीक तो मिलते हैं बच्चे नेक्स सेशन में और अगर आपको अनकेडमी पे प्लस सब्सिप्शन लेना है ND, Airports, XY, Navy का या इसके लावा कोई और भी SSC का लेना है या गर में कोई भी IAT, PMT, JE का कोई स्टुडेंट है उसको अनकेडमी पे सब्सिप्शन लेना है तो आप कोड यूज कर सकते हैं GS01 यह कोड यूज कर सकते हैं बई GS01 इस कोड का इस्तमाल करके आप जो भी फीस होगी उसपे 10% का डिसकाउंट आपको मिल जाएगा तो इस कोड को याद रखें गौरफ सेंग 01 ठीक है तो इस कोड का इस्तमाल करें और आज के लिए इतना ही thank you so much तो कोई doubt बगारा है तो पूछ सकता है doubt बगारा है आपका तो कोई पूछ सकते है जालो जालो तो बच्चे मिलते हैं next session में कोई doubt नहीं किसी जा ओके बच्चे तो टेक केर बबाए जाहिंग और कोरोना से बच्चे रहें और मिलते हैं next session में और एप पर रात तो क्लास होगी आप उसमें चीजों को देख लेना है क्लास कितने मुझे शेडूल की गई है और वहाँ पर आप जॉइन कर सकते हैं